नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, Academy of Teachers में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं Teaching Aptitude MCQs, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और डिफरेंट सोर्सेज से लिए गए हैं। पर ये नहीं कह सकता मैं दावे के साथ कि यही के यही आपके एग्ज़ाम में आएंगे, लेकिन इनमें जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा वो ज़रूर आएगा। तो ये आपके लिए एक तरह से प्रैक्टिस क्वेश्चन है और इनको जो है आप अच्छी तरह से देखिए और वीडियो को अंत तक देखिए, किसी भी पार्ट को मिस मत करिए, क्योंकि मैं जो है इसमें आपको एक कॉन्सेप्ट आपका डेवलप करूंगा तो वो आपके लिए हेल्पफुल होगा। ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल है, चाहे आप किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, चाहे बीएड एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हों, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक करके जाइएगा, क्योंकि आपका लाइक ही है जो हमें जो हमें प्रोत्साहित करता है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट के माध्यम से थोड़ा सा हमें जो है अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक शिक्षक को शिक्षार्थियों द्वारा की गई त्रुटियों को, मतलब ये है कि एक जो लर्नर है अगर कोई एरर करता है तो उसे किस प्रकार से लेना चाहिए। तो यहाँ पर ध्यान देने की आवश्यकता है कि जो लर्नर होता है वो जो है उसकी लर्निंग की प्रक्रिया में वो कुछ ना कुछ एरर करता है। कहते हैं ना कि बिना गलती के हम सीखते नहीं हैं। तो यहाँ पर यह ध्यान देना चाहिए कि जब विद्यार्थी विचारों को संप्रेषित करने की कोशिश कर रहे हो तब उन्हें ठीक नहीं करना चाहिए। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए जब वो खुद को कम्युनिकेट कर रहे हैं, खुद को बता रहे हों, तो वो खुद में खुद को एक्सप्रेस करने का प्रयास कर रहे हैं, खुद को व्यक्त करने का प्रयास कर रहे हैं, तो उनके अंदर जो एक्सप्रेशन की पावर आ रही है या खुद में सेल्फ कॉन्फिडेंस जो डेवलप हो रहा है थोड़ा थोड़ा करके, उसे पहले डेवलप हो जाने दीजिए, पहले बोल लेने दीजिए, उसके बाद उसे प्यार से बताइए कि ऐसा नहीं ऐसा होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर तीसरा विकल्प सही होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। एक पीटी शिक्षक क्रिकेट के खेल में अपने शिक्षार्थियों के क्षेत्र रक्षण को सुधारना चाहता है। निम्न में से कौन से व्यक्ति को शिक्षार्थियों को अपने लक्ष्य प्राप्त करने में सर्वाधिक सहायक है? निम्न में से कौन सी यहाँ पर युक्ति होना चाहिए? यहाँ पर व्यक्ति गलत टाइप हो गया है। तो देखिए, एक जो है पीटी टीचर है जो फील्डिंग सुधारना चाहता है बच्चों के अपने, तो उसके ऐसे में उसके लिए क्या हेल्पफुल होगा? विकल्प हैं। तो देखिए, विकल्प में जो है शिक्षार्थियों को यह बताना कि क्षेत्र रक्षण उनके लिए किस प्रकार महत्वपूर्ण है, बेहतर क्षेत्र रक्षण और सफलता की दर के पीछे के तर्क को स्पष्ट करना, क्षेत्र रक्षण को प्रदर्शित करना और शिक्षार्थी अवलोकन करेंगे, और शिक्षार्थियों को क्षेत्र रक्षण का अधिक अभ्यास करवाना। तो देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंस बताना या तर्क स्पष्ट करने से बच्चा उतना नहीं समझ पाएगा। और जो दो, दो और विकल्प हैं, क्षेत्र रक्षण को प्रदर्शित करना और शिक्षार्थी अवलोकन करेंगे, it means fielding को डेमोन्स्ट्रेट करना और जो बच्चे हैं वो इसे देखेंगे। तो ये जो है एक तरह से अच्छा युक्ति है। लेकिन चौथा विकल्प अगर देखें कि शिक्षार्थियों को क्षेत्र रक्षण का अधिक अभ्यास कराना, देखिए ज़्यादा से ज़्यादा जब प्रैक्टिस कराई जाएगी ना तो जब प्रैक्टिस कराई जाएगी तो प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, ऐसा हो, ऐसा कहा जाता है। तो जो है परफेक्टनेस लाने के लिए, और जो हमारा एनसीएफ है ना, जो एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग को कहता है, मतलब ये है कि खुद करके सीखें। तो इसमें सबसे अच्छा विकल्प यही होगा कि शिक्षार्थी जो है खुद सीखें, मतलब स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा, इसलिए चौथा विकल्प सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मोनिका जो गणित की शिक्षिका है, राधिका से एक प्रश्न पूछती है। राधिका से कोई उत्तर न मिलने पर वह तुरंत मोहन से दूसरा प्रश्न पूछती है। जब उसे महसूस होता है कि मोहन उत्तर बताने में संघर्ष कर रहा है तो वह प्रश्न के शब्दों को बदल देती है। मोनिका की प्रवृत्तियां दर्शाती हैं कि वह, देखिए मोनिका ने एक सवाल किया, जो कि मैथमेटिक्स की टीचर है, उसने सवाल किया राधिका से, और राधिका ने जब कोई उत्तर नहीं दिया तो उसने मोहन से पूछ लिया। लेकिन मोहन जो है स्ट्रगल कर रहा था, वो बता नहीं पा रहा था। तो ऐसे में जो है मोनिका के उनको क्या करना चाहिए? तो देखिए मोनिका जो है, मोनिका ने जो शब्दों को बदल दिया, मतलब शब्दों को बदल दिया मतलब उसने अपने बोलने के तरीकों को बदल दिया। तो इस प्रकार की जो उसका एटीट्यूड है वो क्या दिखाना चाह रहा है? तो विकल्पों को अगर देखें कि राजीव को उलझन में नहीं डालना चाह रही है, तो ऐसा तो कोई उद्देश्य नहीं होगा। सवालों के जवाब देने के योग्य नहीं है, ऐसा भी नहीं हो सकता है। शी इज ट्रेम्बल्ड, ऐसा भी नहीं है। ये हो जाएगा keeping the side of Mohan is promoting quality in gender roles, ऐसा होगा। क्यों? क्योंकि मोहन की त, मोहन को ध्यान में रखते हुए उसने अपने लैंग्वेज बदल दिया। लैंग्वेज बदला होगा, जैसा करती है के बजाय करता है, ऐसा कुछ कह दिया होगा। तो इस प्रकार से वो लिंग भूमिकाओं में गुणवत्ता को बढ़ावा दे रही है, मतलब जेंडर रोल्स जो है उनको प्रमोट कर रही है, मतलब जेंडर के अकॉर्डिंग कैसे लैंग्वेज चेंज हो रही है वो ये प्रदर्शित कर दे रही है, इसलिए यहाँ पर चौथा विकल्प ही सही होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रतिभाशाली शिक्षार्थी को ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है। ब्राइट स्टूडेंट्स होते हैं उनको किस प्रकार के सपोर्ट की आवश्यकता होती है? ऐसा support that are not provided by school usually, जो कि विद्या विद्यालयों द्वारा प्रोवाइड नहीं कराए जाते, अथवा can manage their studies without help of teacher, मतलब ऐसी फैसिलिटी जो खुद वो अपने से मैनेज कर लेते हैं, अथवा can be role model for other students और मे हैव लर्निंग डिसेबिलिटीज। तो प्रतिभाशाली विद्यार्थी शिक्षार्थी को ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो कि अन्य के लिए रोल मॉडल बन सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि मतलब यह टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जो है इंडिविजुअली फोकस करना चाहिए। तो तो यहाँ पर इसका इम्पोर्टेंस क्यों है? क्योंकि शिक्षार्थी हमेशा समूहों में, में बेहतर सीखते हैं। शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में ऐसा ही बताया गया है। इससे प्रत्येक विद्यार्थी को अनुशासित रहने के लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिलते हैं और बच्चों के विकास दर भिन्न होती है और विभिन्न तरीकों से सीखते हैं। तो देखिए growth rate of every child is different, मतलब ये है कि हर बच्चे का जो ग्रोथ रेट है वो अलग अलग होता है। हर बच्चा एक जैसी गति से नहीं सीख सकता। भाई किसी को कोई चीज़ समझने में एक घंटे लग सकता है, किसी को जो है पंद्रह मिनट में ही वो चीज़ समझ में आ जाती है।
तो ये बच्चों के विकास की दर जो भिन्न होती है और विभिन्न तरीकों से सीख सकते हैं, यही जो है इम्पोर्टेंट है। इसी कारण से जो है हर बच्चे पर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में व्यक्तिगत रूप से, मतलब पर्सनली जो है इंडिविजुअली ध्यान देने की ज़रूरत होती है। आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है प्रश्न जो है, प्रश्नों के साथ साथ मैं जो आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ उसे समझने की कोशिश करिए, और जब ये धीरे धीरे आपका एक अच्छा कॉन्सेप्ट बन जाएगा तो आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना सीख जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां की ओर संकेत करती हैं, मतलब जो है जो बच्चे एरर करते हैं वो क्या शो करती हैं। तो जो बच्चे एरर करते हैं वो ये बताते हैं कि उनको जो है मैकेनिकल नीड की आवश्यकता, मतलब उनको कैसे सीखते हैं, उनको सीखने की प्रक्रिया, मैंने जैसा कि मैंने बताया ना कि सीखने की प्रक्रिया का अंग है, मतलब यह है कि जब बच्चे एरर नहीं करेंगे तो सीखेंगे नहीं। तो ये जो है जो उनकी त्रुटियां होती हैं, जो जो भी मिस्टेक्स वो कर रहे हैं, वो ये बताता है कि वो कैसे सीख रहे हैं। तो उनके सीखने की जो है प्रक्रिया का ये एक पार्ट है, इसे आप समझ के चलना है आपको। आगे बढ़ते हैं। कक्षा चार का एक बच्चा सदैव चिंतित और कुंठित रहता है, आप क्या करेंगे? मतलब यह क्लास फोर का एक बच्चा जो है हमेशा वरीड रहता है, फ्रस्ट्रेटेड रहता है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? तो इसके लिए जो है आपको आवश्यकता है कि स्वयं परामर्शदाता की भूमिका का निर्वहन करेंगे, मतलब आप काउंसलर की तरह एक्ट करेंगे। मतलब आप जो है उससे बैठ के बैठ करके शांतिपूर्वक बात करेंगे, बेटा बताओ क्या दिक्कत है, किस लिए तुम परेशान रहते हो, कुछ दिक्कत हो तो बताओ, घर में कोई दिक्कत हो तो बताओ। तो जब वो आपके अंदर देखेगा, आत्मीयता का अनुभव करेगा आप आप में, तो वो जो है फिर आपसे बात रखेगा। तो बच्चों को जो है पहले अपने आप में मिलाना होगा। तो आपका अच्छा व्यवहार है जो आपको उसको खुद में मिलने के लिए प्रोत्साहित करेगा। मतलब ये है कि वो आपको आपके सामने हर चीज़ रख पाए, इसके लिए उसको घुलना मिलना ज़रूरी है। तो आप एज अ काउंसलर वहाँ पर उस भूमिका को निर्वहन करेंगे। जब कुछ नहीं हो पाएगा तब जो है आप उसको अभिभावक से शिकायत करेंगे, कहेंगे, और फिर मनोचिकित्सक के पास वो ले जाएं, क्या करें, वो उनकी जिम्मेदारी है। आगे बढ़ते हैं। शिवानी द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता है, शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? मतलब शिवानी के स्टूडेंट है, उसका आंसर जो है टीचर नहीं दे पाया, उसने जो क्वेश्चन किया तो उसका तत्काल टीचर को आंसर नहीं पता था। ऐसा बहुत बार होता है, तो हम लोग अटक जाते हैं, लेकिन वहाँ पर अटकना नहीं है। वहाँ पर आपको ये होना चाहिए कि वहाँ पर आप जवाब दें कि बेटा ठीक है, तो इसको हम लोग ना कल अच्छे से डिस्कस करेंगे, आज हम लोग आगे बढ़ते हैं, कल इसको जो है बहुत अच्छा क्वेश्चन है तुम्हारा, कल आगे इसको डिस्कस कर लेंगे। तो ऐसा आप वहाँ पर रिएक्ट कर दें। तो शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का उत्तर बाद में समझ करके देना चाहिए, यही होना चाहिए यहाँ पर सही विकल्प। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में अगर कोई बच्चा विषय से इतर प्रश्न करता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? मतलब ये कि बच्चे ने क्लास में कोई भी ऐसा क्वेश्चन रेज कर दिया जो कि इररिलेवेंट है, तो ऐसे में टीचर को क्या करना चाहिए? तो ऐसे में टीचर को ये करना चाहिए कि जब टीचर फुर्सत में हो तब उसे बता देना चाहिए। क्यों?
क्योंकि अगर क्लास में आप अपने सब्जेक्ट से अलग कुछ चर्चा करेंगे तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर जो है क्लास आपकी डिस्टर्ब हो जाएगी, आपका सिलेबस टाइम से नहीं पूरा हो पाएगा। तो इस प्रकार से एक तरह से आपके लिए डिस्टर्बिंग एलिमेंट होगा। लेकिन जब आप फ्री हों तब आप उसे बता दें कि बेटा ऐसा नहीं ऐसा था, आप टाइम दे दें कि भाई इतने बजे आ जाओ, हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे, इसे बता देंगे, तो वहाँ पर जो है वही तरीका सबसे अच्छा होगा। विद्यार्थी को आप डांट तो सकते नहीं हैं और बच्चे की जिज्ञासा तत्काल आप शांत कर सकते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास उस समय वक्त नहीं है, आपका वो क्लास डिस्टर्ब हो जाएगी। इसलिए यहाँ पर जो है दूसरा विकल्प ही सही होगा। अब देखिए, वैसे तो ये है कि जो है जब बच्चे की जिज्ञासा हो तभी उसे शांत किया जाए, लेकिन जिज्ञासा रिलेवेंट हो तब, मतलब संबंधित हो तब, इररिलेवेंट चीज़ों के लिए जगह नहीं है क्लास में, ठीक। तो उसको जो है आप स्किप करें और आगे जब टाइम मिले तब बताएं। और आज के लिए अंतिम प्रश्न है दोस्तों, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का क्या तात्पर्य है? सीसीई होता है ना, सीसीई का मतलब होता है comprehensive and continuous evaluation, continuous and comprehensive evaluation ऐसा है। तो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, तो व्यापक जो कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या है, तो कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होगा evaluation of scholastic and co scholastic areas. मतलब ये है न केवल जो अपने विषय से संबंधित जो फैक्चुअल नॉलेज है उसका परीक्षण करना, उसका मूल्यांकन करना, बल्कि उसके अंदर जो सहशैक्षिक गतिविधियां हैं, जैसे कि खेल भावना कितनी है, ईमानदारी कितनी है, स्वच्छता कितनी है, है ना, स्वच्छता का कितना है, पर्यावरण के प्रति उसका जागरूकता कितनी है, ये सब चीज़ों को भी मेज़र करना सहशैक्षिक क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, कोई स्कॉलिस्टिक एरिया में। तो सीसीई जो है वो न केवल आपके जो है कंटेंट नॉलेज को चेक करता है, बल्कि आपके अंदर जो क्या, क्या एट्रीब्यूट्स हैं, आपका क्या एटीट्यूड है, कैसे जो है बच्चे का डेवलपमेंट हो रहा है, कैसे पर्सनालिटी किस तरफ जा रही है, वो भी जो है इवेलुएट होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर तीसरा विकल्प सही होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है कुल जो है दस प्रश्न थे इसमें, और जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। इनको एक आध बार आप और देख लीजिएगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट और अच्छा हो जाए। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक करके जाइएगा, और ऐसे ही अन्य वीडियोस को प्राप्त करने के लिए, क्योंकि इस चैनल पर जो है आपको B H U B Ed entrance की पूरी तैयारी करवाई जा रही है, तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो है प्लेलिस्ट में जा कर के अपना अपना जो जो भी जैसी भी आपकी ज़रूरत है वैसे वीडियोज़ आप देख सकते हैं। सभी टॉपिक पर वीडियोज़ प्रोवाइड कराए गए हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक करके जाइएगा, कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी सजेशन हो, आप हमें दे सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।